दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं उर्मिलेश। अगर हम अपने देश की सियासत का, खासकर सत्ता की सियासत का अगर आप जायजा लें तो दो पहलू बहुत महत्वपूर्ण ढंग से, बहुत ही जोरदार ढंग से उभरते हैं अपनी सत्ता को लेकर। पहला कि मौजूदा जो सत्ताधारी हैं वो विपक्ष को, खासकर जो जीवंत विपक्ष है, जिससे कि सचमुच सत्ता को थोड़ी बहुत चुनौती दिख रही है, ऐसे विपक्षी दलों को, विपक्षी नेताओं को पूरी तरह ध्वस्त करना चाहती है मौजूदा सत्ता। वे चाहते हैं नेता सत्ताधारी दल के टॉप जो इस योजनाकार हैं, जो राजनीतिक योजनाकार हैं, कि किसी कीमत पर भारत में विपक्ष के जो धारदार लोग हैं, विपक्ष के जो जानदार लोग हैं, वो निष्क्रिय हो जाएँ या उनको उनका पूरी तरह ध्वस्तीकरण हो जाए। और दूसरा जो पहलू क्या है इस मौजूदा सत्ता की सियासत का, कि जो भारत के संविधान में आजादी की लड़ाई के बाद इस देश की जनता ने बहुत बड़ी चीज हासिल की थी, वो था कॉन्स्टिट्यूशन का सेकुलर होना, डेमोक्रेटिक होना। अब बहुत लोग कहते हैं कि साहब सेकुलर शब्द तो प्रियम्बुल में बाद में ढकेला गया, बाद में शामिल किया गया, लेकिन अब ऐसे लोगों को कैसे जवाब दिया जाए कि जब सेकुलर शब्द प्रियम्बुल में नहीं था तब भी यह संविधान सेकुलर ही था। संविधान के हर एक प्रावधान, फंडामेंटल राइट से लेकर के और शुरू शुरू से लेकर आखिर तक संविधान की जो आत्मा थी, जो मिजाज था, जो मन था, वो पूरी तरह सेकुलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक का था। इसलिए ये फालतू बहस है और अफवाहबाजों के अलावा इसके पीछे और कोई नहीं है कि भारत का संविधान सेकुलर बाद में बना, पहले नहीं था। अंबेडकर का संविधान सेकुलर नहीं था, ये इंदिरा गांधी के समय हो गया, इसलिए इसको सेकुलर कहा जाता है। ये सेकुलर नहीं है, ये बिल्कुल फालतू की गप है। और जैसा मैंने पहले कहा कि इसका कोई सिर नहीं है, कोई पैर नहीं है। तो ये दो पहलू मौजूदा सियासत के, सत्ता की सियासत के दोस्तों उभर रहे हैं, विपक्ष का ध्वस्तीकरण और सेकुलर स्ट्रक्चर का समाज के उसको डिमोलिश करना। हम बारी-बारी से दोनों पर आएँगे, लेकिन पहले विपक्ष के ध्वस्तीकरण के ऑपरेशन पर या उसके अभियान पर सत्ता के।
हमारी जो जानकारी है और आपको भी मीडिया के जरिए, हालाँकि मीडिया का बड़ा हिस्सा मीडिया नहीं रह गया है, लेकिन फिर भी जिन कुछ अंग्रेजी के अखबारों या न्यूज़ वेबसाइटों पर खबरें वाकई आती हैं अभी भी, आप देखेंगे कि मौजूदा सरकार ने विपक्ष के बारे में दो दो तरह की नीति अख्तियार उसने किया है। पहली उसकी नीति है कि जो जानदार धारदार अभी भी बचे हुए हैं, जो सत्ता की मुखालफत कर रहे हैं, उनको पूरी तरह ध्वस्त करें। और दूसरे, जो सत्ता से नज़दीकी जिनकी हो गई है या जो सत्ता के दबाव में हैं या सत्ता द्वारा जो बहुत सारे अभियान चलाए गए हैं उनके विरुद्ध, उससे वो शिकस्त में एक तरह से आ गए हैं या डर गए हैं, उनके प्रति मुलायम एक रवैया अख्तियार करना और उनके जरिए विपक्षी एकता में रोड़े अटकाना। तो जो ऑपरेशन डिमोलिश करना है, ये ये ध्वस्तीकरण जो है, विपक्ष के नेताओं, विपक्षी दलों को जो बर्बाद करने का अभियान है, वो कई स्तरों पर दिखाई दे रहा है। एक तो यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा नेताओं को, उनके पुत्र पुत्रियों को या उनकी नौजवान जो पीढ़ी है राजनीति में, उनको किसी न किसी तरह जेल में ढकेलना 2024 से पहले 2023 और 24 के बीच में उनको आम जनता के बीच में डिस्क्रेडिट करना, जेल में भेजना, संगठन और पार्टी से काट देना, समाज और राजनीति से उनको काट देना। बहुत सारे आप नेताओं को देखेंगे कि जिन पर केसेज नहीं थी उन पर केसेज लग आ गई हैं। बहुत सारे लोगों को देखेंगे कि जिन पर केसेज हैं और कुछ भी नहीं हो रहा था, उन पर अचानक होने लगा। कुछ लोग जेल में अचानक बंद कर दिए गए, कुछ लोगों पर सीबीआई का मामला था, फिर ईडी का मामला भी हो गया। ईडी पर सवाल उठाए जा रहे हैं तो जो अपोजिशन के लीडर ईडी पर, ईडी को मेमोरेंडम देने जाते हैं, उनको जाने नहीं दिया जाता है। बहुत सारे विपक्ष के नेताओं को यह भी कहा जा रहा है कि इस तरह के सीबीआई, ईडी और एजेंसीज पर जो सवाल आप उठाते हैं, इसको उठाना बंद कीजिए, वरना आपके खिलाफ कार्रवाई हो जाएगी। ऐसी भी बातें की कही जा रही हैं। बहुत सारे लोगों को इस कारण भी डराया, धमकाने की कोशिश हो रही है। तो अभी आप देखिए कि तेलंगाना से लेकर बिहार तक, दिल्ली से लेकर के महाराष्ट्र तक अनेक नेताओं को आप पाएंगे। ये सिर्फ के कविता की बात नहीं है, मनीष सिसोदिया की बात नहीं है या तेजस्वी यादव की बात नहीं है। आप अनेक नेताओं को पाएंगे जो इन नेताओं की तरह बहुत चर्चित या बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, जो एमएलए हैं, विधायक हैं, पूर्व मंत्री हैं, ऐसे अनेक लोग हो सकते हैं। आप कर्नाटक में देख लीजिए, महाराष्ट्र में देख लीजिए, अनेक लोगों को ट्रैप में लिया गया है और समय रहते समय रहते उन पर भी कार्रवाई होगी। जब भी पाया जाएगा कि समय मैच्योर हो गया है, इस मौके पर उनको अंदर करना है, परेशान करना है या कार्रवाई करनी है, वो तत्काल कार्रवाई शुरू हो जाएगी। तो एक पहलू यह है सत्ता का कि किसी तरह अपने मुखर विपक्षियों को शिकंजे में लेना। अब बहुत सारे लोग कह सकते हैं कि इससे तो जनता में उनके प्रति सहानुभूति पैदा होगी, लेकिन दोस्तों जिस तरह नेताओं के सहकर्मियों, सहयोगियों, उनको चंदा देने वाले लोगों, उनको भी नहीं छोड़ा जा रहा है। अगर आप देखिए तो बहुत सारे लोगों को महाराष्ट्र में और बिहार में ईडी और सीबीआई या इस तरह की एजेंसी, में नाम किसी एक का नहीं लेता, समय समय पर एजेंसियों की भूमिका बदल जाती है, उनका रोल बदल जाता है। लेकिन आप पाएँगे कि नेताओं के साथ ऐसे लोगों को भी शिकंजे में लिया जा रहा है जो इन नेताओं या इन विपक्षी दलों के सहयोगी हैं, उनका साथ देते हैं, चाहे आर्थिक अनुदान देते हो, सहयोग देते हो, चंदा देते हो, या उनको एडवाइस देते हो, या उनके पदाधिकारी हों संगठन में। तो ऐसे लोगों को भी डराया धमकाया जा रहा है या ट्रैप किया जा रहा है, केसेज उन पर लादी जा रही हैं जिससे कि सहयोग देना वो बंद कर दें। अब इसका मतलब यह है कि पूरे के पूरे पार्टी को, संगठन को पंगु बना देना। तो ये जो तर्क दिया जा रहा है कि कार्रवाई जब नेताओं पर होगी तो लोग सिंपैथी में आ जाएँगे, आज के दौर में दोस्तों चुनाव पैसे रुपए के बगैर नहीं होता। भारतीय जनता पार्टी को सबसे अधिक चंदा मिलता है इलेक्शन बॉन्ड के नाम पर, और वो इलेक्शन बॉन्ड में विपक्ष की जो हिस्सेदारी है वो 5-7 परसेंट से भी ज्यादा नहीं है। तो सारा पैसा बीजेपी को जा रहा है इलेक्शन बॉन्ड के नाम पर, लेकिन विपक्ष के पास थोड़ी बहुत रकम देने वाले जो लोग हैं चंदा, वो भी ना दे पाए, इसका पूरा प्रबंधन है। तो जनता की सहानुभूति को राजनीतिक समर्थन में तब्दील करने के लिए नेता को जनता के बीच जाना होता है, पब्लिक रैली करनी पड़ती है, मीटिंग करनी पड़ती है, रोड शो करने पड़ते हैं, वो बिल्कुल ठप हो जाएगा, आप हेलीकॉप्टर से भी नहीं जा पाएँगे। तो कुल मिलाकर प्रबंध ये किया जा रहा है कि नेता, विपक्षी नेता जनता से कट जाएँ, समाज से कट जाएँ और वो उस तरह से काम न कर सकें जैसे वो पहले किया करते थे। और दूसरा जो राहुल गांधी जो आइडियोलॉजिकली पॉलिटिकली बहुत शार्प अटैक करते हैं भारतीय जनता पार्टी पर, प्रधानमंत्री मोदी पर, सरकार के जो हमजोली उद्योगपति और कारपोरेट हाउसेज हैं उन पर, उनकी मेंबरशिप सस्पेंड करने के लिए, खत्म करने के लिए या उनको बाहर करने के लिए अभी से अभियान शुरू हो गया है। अब ये अभियान कहां जाएगा मैं नहीं जानता, लेकिन उनको डिस्क्रेडिट करना कि वो एंटी नेशनल हो गए हैं, वो भारत की निंदा कर रहे हैं, वो भारत विरोधी हो गए हैं। अब आप बताइए, भारतीय जनता पार्टी इस देश में और जनसंघ उसके पहले लंबे समय तक विपक्ष में रहे। न जाने क्या क्या वो कहते रहे तत्कालीन कांग्रेसी सरकारों को, इंदिरा गांधी से लेकर राजीव गांधी और मनमोहन सिंह की सरकारों को, मौन मोहन, पता नहीं क्या क्या कहते रहे। इंदिरा गांधी के बारे में तो कल्पना नहीं कर सकते क्या क्या कहा जाता था। लेकिन क्या कभी भी किसी ने उनको कहा कि एंटी इंडिया है, देशद्रोही हैं, देश के खिलाफ है, ये काम कर रहे हैं? लेकिन आज राहुल गांधी जब कह रहे हैं कि इंडिया में डेमोक्रेसी मर रही है, इंडिया की डेमोक्रेसी को खत्म किया जा रहा है, तो उनको कहा जा रहा है कि ये तो देशद्रोही है, एंटी इंडिया बात कर रहे हैं। अरे भाई, सत्ता तंत्र की कमजोरियों को उजागर करना, यह कहना कि डेमोक्रेसी हमारी कमजोर हो रही है, खत्म हो रही है, यह कहना भारत के खिलाफ कैसे यह बात हुई? लेकिन अब उनको रूल 223 223 लोकसभा का यह रूल है, rules of procedure and conduct of business जो लोकसभा का है उसमें 223 आता है। भारतीय जनता पार्टी के एक सदस्य ने मूव किया है। अब मैं नहीं जानता कि इसका भविष्य क्या होगा, इसके पहले मैं इस पर भविष्यवाणी करने से बिल्कुल बचूंगा क्योंकि ये पार्लियामेंट का मामला है। लेकिन ये मूव ही अपने आप में सवाल उठाता है कि क्या राहुल गांधी के पॉलिटिकल क्रिटिसिज्म से ये सरकार और भारतीय जनता पार्टी इस तरह परेशान है कि उनकी मेंबरशिप सस्पेंड करने के बारे में सोच रही है या खत्म करने के बारे में सोच रही है। मुझे लगता है ये सोचना ही खतरनाक है और यह साबित करता है कि वाकई डेमोक्रेसी के लिए एक गहरा संकट इस देश में पैदा होता जा रहा है। तो ये एक पहलू तो मैं डिमोलिश करना, आप ये ये जो डिमोलिश करने वाला ऑपरेशन है सत्ता का अपोजिशन को, उसके बारे में मैंने आपके सामने ये बात कही। और इसके निशाने पर वे नेता ज्यादा हैं जो अपेक्षाकृत नौजवान हैं, जिनके पास वक्त है काफी काम करने का, और जो मुखर हैं, जो कंप्रोमाइज अभी तक नहीं कर रहे हैं, जो किसी तरह डर नहीं रहे हैं मौजूदा सत्ता के बावजूद, सत्ता के आतंक के बावजूद, सत्ता जिस तरह उनको आतंकित करना चाहती है उससे भी वो नहीं डर रहे हैं, चाहे वो राहुल गांधी हो, चाहे तेजस्वी हो, चाहे के कविता हो। तो ये एक बड़ा पहलू मैं आपके सामने रखना चाहता था। और अभी जब मैं आपसे बोल रहा हूं, मैं नहीं जानता कि पार्लियामेंट में क्या होगा, लेकिन हम ये चाहते जरूर हैं कि हमारी पार्लियामेंट वाइब्रेंट रहे, जीवंत रहे और डेमोक्रेसी का उसी तरह से एक महान मंच बनी रहे जिस तरह अब तक हम उसको देखते आए हैं। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता था, जो आपको मैंने कहा कि दो पहलू बहुत महत्वपूर्ण आज उभरे हैं कि सेकुलर स्ट्रक्चर को, डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को कैसे डिमोलिश करने की कोशिश हो रही है, वो असंख्य मोर्चों पर हम देख सकते हैं, केंद्रीय स्तर से लेकर के और राज्य स्तर पर।
आप गुजरात को देख लीजिए, आप कर्नाटक को देख लीजिए, आप उत्तर प्रदेश को देख लीजिए और केंद्र सरकार के फैसलों को देख लीजिए। जिस तरह के लोगों को प्रमोट किया जा रहा है, जिस तरह के लोग खुलेआम बयानबाजी करते हैं, जो बिल्कुल कम्युनल बयानबाजी होती है, लेकिन उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती है, लेकिन पॉलिटिकल अटैक करते हैं जो सरकार पर राहुल गांधी या तेजस्वी जैसे लोग, उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू हो जाती है। मैं अनेक उदाहरण नहीं दूँगा, आपके पास कर्नाटक, आंध्रा, तेलंगाना और जम्मू कश्मीर से लेकर के गुजरात तक के अनेक उदाहरण हैं, लेकिन जो लेटेस्ट है, बिल्कुल लेटेस्ट उदाहरण मैं उसको आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। अभी-अभी उत्तर प्रदेश में एक सर्कुलर जारी हुआ है दोस्तों, और यह सर्कुलर बहुत दिलचस्प है। क्या कहता है यह सर्कुलर? यह सर्कुलर 10 मार्च 2023 को जारी हुआ प्रिंसिपल सेक्रेटरी उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से, और कहा गया है कि 22 मार्च से 30 मार्च के बीच चैत्र नवरात्रि रामनवमी के अवसर पर कार्यक्रम जो किए जाने हैं उसका पूरा इसमें ब्यौरा है। और प्रदेश के मंदिरों और शक्तिपीठों में दुर्गा सप्तशती का पाठ होगा, देवी गायन होगा, देवी जागरण होगा, अखंड रामायण होगा। अब ये जो चीजें होती हैं, ये आम जनता यानी जो नागरिक हैं, हिंदू धर्मावलंबी या कोई भी व्यक्ति, कोई भी ये काम करता है और उसका अधिकार है, अपनी धार्मिक जो अनुष्ठान है, धार्मिक जो परंपराएँ हैं, उसको इंडिविजुअल एक परिवार या एक व्यक्ति परफॉर्म करता है। लोग जोर शोर के साथ, उत्साह के साथ, भक्ति भाव के साथ उपासना स्थलों पर जाते हैं और चाहे वो नवरात्रि हो रा, या रामनवमी हो, अपना अपना काम करते हैं। लेकिन ये पहली दफा है कि उत्तर प्रदेश सरकार या किसी भी सरकार ने गवर्नमेंट लेवल पर, गवर्नमेंट जो कि भारत के संविधान से निर्धारित है, निर्देशित है, गवर्नमेंट की तरफ से सर्कुलर जारी कराया जाता है कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के तत्वावधान में उसके, उसकी ओर से उनकी निगरानी में एक एक लाख रुपए के तहत ये सब कराया जाएगा। और इसमें दोस्तों कहा गया है कि उक्त कार्यक्रम में प्रस्तुति करने वाले कलाकारों के मानदेय, यानी जो रामायण पाठ करेगा, जो देवी जागरण करेगा, देवी गायन करेगा, दुर्गा सप्तशती का पाठ करेगा, अब उसको यहाँ पर कलाकार कहा गया है। ये भी बड़ी दिलचस्प बात है ताकि किसी तरह से बचा जा सके किसी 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 चुनौती से, कि कलाकारों के मानदेय हेतु धनराशि एक लाख रुपया प्रति जनपद व्यय किए जाने के लिए जिला पर्यटन एवं सांस्कृतिक परिषद को संस्कृति विभाग द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। अन्य व्यवस्थाएँ जिला प्रशासन द्वारा अपने स्तर से सुनिश्चित की जाए। ये नौवां अनुच्छेद है, नौवां पैरा है इस लेटर का जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी उत्तर प्रदेश ने जारी किया है। तो ये जो पहलू है, ये जो सर्कुलर है, इस तरह का जो निर्देश है सरकारी स्तर पर, वो सरकार जो भारत के संविधान से चलती है, जो सेकुलर है, जो डेमोक्रेटिक है, किसी भी धार्मिक आयोजन में सीधी सरकार की भूमिका को ये बताती है। आप इसकी तुलना ये नहीं कर सकते कि किसी को सब्सिडी दी जा रही है। सब्सिडी तो अनेक धर्मावलंबियों को दी जाती है इस देश में, लेकिन डायरेक्ट पूजा पाठ में या किसी गायन में, देवी गायन में, किसी धार्मिक गायन में, किसी अनुष्ठान में इस तरह का पहले कभी नहीं होता था। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि जो सेकुलर फैब्रिक है समाज की, जो धर्म और राज्य के बीच में एक जो अलगाव है, क्योंकि धर्म एक व्यक्ति का है, एक नागरिक का है, राष्ट्र का नहीं है, सरकार का नहीं है, शासन का नहीं है, लेकिन शासन अब धर्म का लबादा ओढ़ करके सामने आ रहा है। और ये मैं समझता हूँ कि संविधान की जो रिलेवेंट जो धाराएँ हैं उनके बिल्कुल उलट उलट है। तो दोस्तों, आज मैं सिर्फ इतना ही आपके सामने रखना चाहता था। ये एक नज़ीर है, ये एक उदाहरण मैंने केवल पेश किया क्योंकि तात्कालिक ये मामला है, अभी का है। असंख्य ऐसे मसले हैं जहाँ पर भारत के संविधान की अवहेलना करते हुए और सेकुलर जो प्रावधान हमारे हैं उनका वायलेशन किया जा रहा है, खुलेआम किया जा रहा है। तो आज बस इतना ही, ये दोनों पहलू कि कैसे एक तरफ हमारी डेमोक्रेसी को पॉलिटिकल स्तर पर खत्म किया जा रहा है और दूसरे स्तर पर जो स्ट्रक्चर है हमारे समाज का, जो सेकुलर जो फैब्रिक है, उसको डिसरप्ट किया जा रहा है।